अस्सलाम वालेकुम हबीबी, चाहे आप सैयद हो, शेख हो, मेमन हो या पठान, सबके लिए वन परसेंट पेमेंट प्लान। फिर चाहे आप बुजुर्ग हो या जवान, सबके लिए one percent payment plan, zero percent rate of interest के साथ। ज्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे संपर्क करें। रेडी?
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंब्रा के अमृत नगर में दवाखाना चलाने वाले डॉक्टर सिराज की सनसनीखेज हत्या का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि डॉक्टर सिराज की उम्र लगभग 50 वर्ष के आसपास है, जो मुंब्रा के तनवर नगर के मालिक टॉवर में रहते थे और मुंब्रा के अमृत नगर में ही अपना दवाखाना चलाते थे और आज सुबह खरडी रोड तालाब के पास इनकी डेड बॉडी रास्ते के किनारे पड़ी हुई मिली है। इसकी जानकारी शीलडायघर पुलिस को दी गई। मौके पर डीसीपी, एसीपी और फोरेंसिक टीम भी पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। डॉक्टर सिराज के सिर में कई जगह पर हथियार से वार किया गया है, एक कान भी कटा हुआ है और एक हाथ की कुछ उंगलियों के ऊपरी हिस्से भी कटे हुए हैं। बड़ी ही बेरहमी से हत्या की गई है। डॉक्टर सिराज अमृत नगर के चांदनी बिल्डिंग में दवाखाना चलाते थे और रात करीब एक बजकर अड़तीस मिनट पर दवाखाना बंद करके जम्बू थैली कंधे पर रखकर ये जाते हुए सीसीटीवी में दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद दूसरी सीसीटीवी फुटेज में एक बजकर चौवन से पचपन मिनट पर रोड पार करते हुए दिखाई दे रहे हैं और रोड पार करके एक ऑटो रिक्शा में बैठ जाते हैं। अब सवाल उठता है कि आखिर क्या डॉक्टर सिराज तनवर नगर पर उतरते हैं या नहीं, या फिर उतरने के बाद किसी और रिक्शा या गाड़ी में ये बैठकर आगे जाते हैं। आखिर क्या हुआ इनके साथ, ये पुलिस जांच का विषय है। वहीं डॉक्टर सिराज के एक रिलेटिव ने बताया है कि जो डॉक्टर सिराज के पास पैसे वगैरह जो भी थे वो सब कुछ जो है बरामद हुआ है। लूट मार की घटना जैसी नहीं लग रही है, उनकी हत्या हुई है, ऐसा उनके रिलेटिव बता रहे हैं। पर आखिर डॉक्टर सिराज की किसने हत्या की और डेड बॉडी खरडी रोड तालाब के पास फेंक दिया, एक रहस्य बना हुआ है। पुलिस इस मामले को लेकर अमृत नगर से लेकर खरडी रोड तक जो सीसीटीवी लगे हैं उनके फुटेज खंगाल रही है और पुलिस जांच में ही डॉक्टर सिराज के हत्यारों का खुलासा होगा कि आखिर किसने और क्यों डॉक्टर सिराज की हत्या की।